तो हेलो दोस्तों स्वागत थे आप सभी लोगों का समराटिकेडमी ना मेरा ना मैकास और दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बोड एजाम 2021 की हिंदी के लिए के ठीक हैं और हिंदी में दोस्तों में आप लोगों को बताऊंगा बहुत लग कमेंट किये थे कि मुक्ति दूत में पांच सर्ग है ठीक है और करें दों कि पांच व सर्ग बता दें जो अभीट के इसाद कोई सोड ट्रिक बता यह बहुत लांग हो जारा याद करने के लिए तो मुक्तिदूत बहुत ही important टॉपिक है बहुत ही important खंड का आप सब्सक्राइब करने वाला हूं कि मुक्ति दुत कर सकते हैं तो इस वीडियों में आपको यही बात करने वाला हूं कि मुक्ति दुत के आप अच्छे दंग से तयारी करा जा रही है और अच्छे दंग से आप तयारी भी करेंगे तो चलते हैं वीडियो की वर चलिए दोस्तों देखिए आप आगया है मुक्ति दुत ठीक है कि देख पा रहे हैं मैंने अपने रफप प्र चैने वीड्र्चि एंग से लिखाया he바 वोगों के लिए थीक है खन्ड कवय मुक्ति दुत दुत देखिए प्रश्ण आप से किस प्रकार पुछेगा है कि मुक्ति दुत खंड कावय का सारांस लिखिए या मुक्ति दूत नामा खंड काव्या गांधी जी के जीवन दर्सन का एक पच चितरां कीतर करता है इस का ठानक की घटना सत्य हुआ एतिहासिक है कवी ने इसके का ठानक को पाँच सर्गों में भाजित किया है जिन्वे से एक इस प्रकार है कोई भी सर्ग लिखना है आप आंसर में सबसे पहले आप ही इसको इतना लिखें आए इतना लिखने के बाद तब जा कि आप रथम सर्ग देखें ठीके अब यहां पे हम सहब से परले प्रतम सर्ग देखें गे दिती सर्ग इसी तरह सभी सर्ग सर्ग देखें अस्वाट सार में पाप और अत्याचार बढ़ जाता है तब इस स्वर किसी महापूरुष के रूप में जन्म लेता है अन्याई रावण से मनावता को मुक्तिदू दिलाने के लिए राम का और अत्याचारी कंस का विनास करने के लिए स्री कृष्ण का अवतार हुआ इसी तरह भारत भूति का जन्म हुआ बस इतना अगर आपको यादे तो प्रतम संग आप आराम से कर पाएंगे देखते हैं कि कितना छोटा में मैंने बहुत अच्छे सब्दों में इसको लिखा है आप लोगों का इससे सट्री कोई होई नहीं सकता ठीक है पूरे कहीं भी आप देख सकते ह क्लिट होता हुआ अब हम पढ़ेंगे देखिए देखिए सर्गा कि के बेभी मैंने बहुत साट्री से लिखा है तो चलिए देखिए सर्ग के रहा है कि इसमें गान्दी जी की मनोदसा का चितरन किया गया है उनका हिर्दे यहां की निवासियों की देणिय दसा को देखकर अत्यधिक और उनके उद्यार के लिए चिंतित था एक दिन गांदी जी की स्वपन में अपनी माता को देखते हैं माता जी उन्हें समझा रही हैं कि जो तुम्हारा थोड़ा भी भला करें तुम उसका अताधिक हित करो गिरते को सहारा दो केवल अपना नहीं औरो का पेट भर मा कासमराद करके गादी जी हिर्दे भर आया उन्हें सुचा कि मा ने सही कहा है में मातर भूमी के बंधन का में कोट्ई-कोट्ई भायूं कि रच्चा करूंगा तो य Ouzelf य लिख सकते हैं दुट्य सर्ग में इतना मैंने सौर अरुसमस्राइक 되면 या तो आप मैंने एक और तर दो माता की वारी गादी जी के हिर्दे को असपर्स कर गई उन्होंने मन ही मन संकल्प किया कि वे देश के दिन हीन दिन हीन ब्यक्तियों को सहारा और अपनी जन्म भोमी के बंदन काट डालेंगे उनके मन में कुछ आदर से विचार इस प्रकार उत्पन हुई कि सभी भारतवा उच वर्गों के प्रती सहानबूती प्रकट की हैं फिर उनके प्रती बेद भाव कैसा रखा जा सकता है निम्न जाती में पैदे हुए सत्य काम को जब गौतम रिसी सिच्छा दे सकते हैं और सबरी को भगवान राम स्वेम अपना प्रेम अर्पित कर सकते हैं तो फिर इन हर जोनों को ही रदे से किसप्रकारालाग किया जा सकता है तो बहुत ही मैंने सिंपल वड में चाहिए यह निए यह लिए लिए सकते गह तो लिए सब्तुता हैं बहुत ही संब्ल साब्म सब्सकिए मormuş बढ़ेंगे लिए थी जलीयकट लावाला बात्य इसमें अब लिखेंगे इस सर्ग में भारत की दूरदसा और अंग्रेजों के अत्यचार का वरण विस्तार रुप्से किया गया है। त्रितिय सर्ग में अंग्रेजों की दमन निती के प्रती गांधी जी का विरोध ब्यक्त हुआ है। देश में अंग्रेजों का सासन था और उनके अत्य चार चरम सीमा पर थे। गांधी जी के निती से अंग्रेजों का हिर्दे नहीं बदला। तब उन्होंने अंग्रेजों क के विरुद सभीने सत्या ग्रह के रूप में संगर्श छेड़ दीया ठीके अब आगे देखे गांधी जी ने प्रत्थम विस्व यूद के समय देश्वासियों से अंग्रेजों की सायता करने का समर्थन किया गांधी जी ने अंग्रेजों के इस काले कानुन का उग्र विरू यहां पर निश्चित कर लिया अब देखे कुछ पॉइंट इसमें है यहां पर देखे कुछ पॉइंट इसमें है यहां पर गांधी जी का कतन था कि मैं घृणा देश किया आंधी न चलने दूंगा न चलाओंगा या तो जो kıधिह मर जाओंगा या इसको मार भागाऊंगा उन्होंने एक नाराप प्रसीद अपना दिया था ठीक है अब देखे अब चतूर सर्ग में ठीक है अब चतुर सर्ग में क्या सायो गंदोल्न साइमन कमी सॉन ंग्रेज LAUGHTER भाराच्फ चुड़ा अंदोलन ये सब चला ठीक उनके इनी अंदलोनों को कभी ने उनका युद घोशित किया, भारतिय राजनिती में उनका यह संगर निरनेशिद हुआ, कभी ने इसका संके चतुर सर्ग के आरंब में ही इन पंकितियों में किया, कि नव युग का सुब आरंब हुआ, गांधी संकर में कूद पड़े, अब पूलिस टाप और खड़ी पाई, इसको आपको ध्यान में रखते वे लिखना है, ठीक है, तब फूल माक्स आपको मिलेंगे, चले उसे के आगे नीचे आपको लिखना होगा यहां पे, कि अगस्त तो नई सो बीस इस में गांधी जीने और स्वयोग अंदोलन प्रारम किया जनता ने विदेशी सासन का वहिश्कार किया, अंग्रेजों द्वारा दी गई, उपादियों को लोटा दिया गया, तथा नोकरियों को छोड़ दिया, इस और सोयोग अंदोलन को देखकर अंग्रेजों की बड़ी निरासा हुई, ठीक है, तो मुईत करता हूँ कि यहां त तिरसकार के परड़ाम शवरूप अंग्रेज हिंसा पर उतरा है, इसी तरह इस अंदोलन में पंजाब केशरी लाला लाजपत राय भी समलित हो गए, संपुड देश हिंसा करांती प्रारम हो गई, गांधी जी ने भारतिय जनता को समझाया और उसे अहिंसा के मार्क पर चल अंदोलन प्रारम किया, अब देखे आगे लिखना आप लोगों के सब जगह एक ही सुर सुनाई पड़ता था कि अंग्रेजो भारत छोड़ो अस्थान अस्थान पर सभाएं की गई, बीदेशी वस्तरों को होलियां जलाई गई, अंग्रेजों को सासन करना दुभर हो गया उन्होंने दमन चक्र चलाया, तो गांदी जी ने एकईस दिन का अनसन कर दिया, इनी दिनों कारागार में गांदी जी की पत्नी की मृत्यू हो गई, वे इस आप्रत्यास अघास से ब्याकुल अवस्य हुएं परंतु पत्नी के सरगवास ने अंग्रेजों के विरुद उनक की गुंजी दिवारे, बन अबाविल चितकार उठी थराई उसी मिनारे, ठीक है, तिया सब कावत आपको लिख लेना है उसमें, ठीक है, यहां से चतुर्ख सरग आपको किलियर होता हुगा, अब हम बढ़ेंगे पंचम सरग की ओर, देखिए अब पंचम सरग आपकी स्किन गया है, इसमें सोतंत्रा प्राप्ती तक की प्रमुग घटनाओं का वरणन है, करागार में गांधी जी के अवस्थ होने के कारण सरकार ने उन्हें मुक्त कर दिया, दित्य भी सियूत के बाद वीशों की राजनिती बदलने लगी, इंगलेंड की चुनाव में मजदूर द अपना अलग राष्टे बनाने की मांग की, गांधी जी को भारत के विभाजन से महान दुख हुआ, मुहमद अली जिन्ना पकिस्तान के बनाने की अपने मांग पर अड़े रहें, भारत का विभाजन माउंट वेटन योजना के अधार पर हुआ, भारती सौनतंत्रा अधिन का लच्छे पूड हो गया, अता वे संगर्स राजनिती से अलग हो गया, उन्होंने कहा है कि लड़ाई मेरी हुई समाप्त विदाओं जीवन के जंजाल नया गांधी बन गया, तुम्हें सोदेश करेगा, प्यार जवाल लल नहरुने, कहा था, फिर उन्होंने देखिए य कुछ नहीं हो सकता है, ठीक है, इतना सुबिदाय दिया जा रहा है, आप लोगों को मेरे हैट राइंडिंग में अपने खुद लिखा है, तुम्हेद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छे लोगी है, तो प्लीज इस लाइक कीजिए और ज़्यादा इस वीडियो को सेर क कीजिए, तब तक लिए दोस्तों धन्यबाद मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में,